चुले खबरों में आगे बढ़ते हैं लेकिन मनिपूर का मामला ही है मनिपूर मामले में जेडियू ने जो आरोप लगाया है धन बल का लाला चुदेकर बीजयोपी ने विधायकों को अपनी पार्टी में शामिल किया है और नारोपों पर बिहार विधान सभा के नेता प्रत बिहार भी हमला का दर्द कुछ और है कारण कुछ और है मनिपूर में तो ओ थे ही नहीं भार्तिये जनता पाटी नहीं उनको मनिपूर में पिहार भी मुक्त के रह पर चल चुका है और बिहार में तो राजत के गोद में जाके बैठ गए है तो जो जदियू के कार्ज करता अपना खून पसीना बहाया उस अरजकता जंगल अराज में संघर्ष करकर के कई लोग सहीद हुए वो तमाम लोग के अंदर की दर्दा भर रही है और वो राजत के गोद में बैटे हुए मुख मंत्री को छोड़ कर जो विहार के सुसासन को अ गया गया होता है क्या अभी बेचईनी तो सुरुवात हुई है इनकी परिशानी तो और बढ़ने वाली है मानिय मुख मंत्री जी आपके बगल में जो असोग चोडरी जी खरा होते हैं दूसरे दल से तोर करके उसके प्रदेश के अधर्ष ते कौन सा सदाचार अपनाए थ ऐसे तो हम ज़्यादा कहेंगे ने उनके बारे मानिय मुख मंत्री जी का मैं बहुत सम्मान करता हूँ क्योंकि ये संविधान के ग्याता है और हम तो इनसे सीखते हैं भागरपूर के नाचनगर प्रखन छेत्रों में दिलदारपूर बिंद टोला में बार के पानी से लोग परेशान हैं लोगों के घरों में 16 फिट से अधिक पानी हैं लेकिन बार पिरतों को जिला प्रशासन किसी प्रकार की मदद नहीं पहुँचा रहा है जमीनी हाकिकत का डी टीवी भारत की टीम ने जाय जालिया दिलदारपूर की कर रहा है जहां पर अधिकारी ये नहीं मान रहा है कि घर डुबा है लेकिन ये तस्वीर उन अधिकारियों के लिए है जो बारत प्लित को ये कहते हैं कि वहां बार नहीं आया है तो तस्वीर में कही न कही जिला परशासन पर भी सवाल ख़़ा करता है कि आखिरकार वो अधिकारी किस तरह से उन्होंने कह दिया कि बार नहीं आया है हलाकि तस्वीर लगतार हम ये दिखाने के प्रियास कर रहा है कि घर में जो है वो करीब 14 फिट पानी से अधिक है और लोग अब रहने के लिए उचे अस्थान प्लाइन कर रहा है तस्वीर बिंद टोली दिलदारपूर से दिखा रहा है इस और भी दिखा रहा है कि किस तरह से ये जलाबन है और लोगों ने पेड़ पर इसे रखा है ताकि वो भींगे ना और बाद में ये काम आया आगे जो है गंगा की धार है वो काफी रप्तार से पानी बढ़ रहा है और ऐसे में बच्चा उसी गंगा के और से जाएंगे और उचे अस्थान पर प्लाइन करेंगे